वेलकम टो श्राव डिक्टेशन, डिक्टेशन पांसकेन बार शुरू होगा Ready, Start किसी काम को विवस्था के साथ किया जाए तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होती यदि हमारे कामों में विवस्था की थोड़ी सी भी तुरुटी हो जाए तो हमारे काम बिगड़ जाते हैं और हम उन्नती नहीं कर सकते हैं पराचेंज, सभी बड़ी बड़ी संस्थाएं मियमानुसार ही चल रही हैं बिना नियम और अनुशासन के न तो कोई विवस्था चल सकता है और नहीं सामाजिक उन्नती ही की जा सकती है क्या व्यापारी और क्या नेता सभी को नियम पुर्वक कारे करने से ही सफलता प्राप्त होती है विवसाय में तो विशेश तोर पर नियम तथा विवस्था अत्यंत आवश्चक है बिना किसी दक्ष प्रबंधक के और अन्यमित्ता दूर किये बिना विवसाय में सफलता प्राप्त कर पाना असंभव है किसी भी बड़े कार खाने को देख लीजिए नियम पुर्वक काम कर पाने से ही वह उन्नत हो सका है यदि नियम में थोड़ी सी भी गरबड़ी हो जाए तो सारा विवसाय ही चौपट हो जाए यही नहीं कोई भी और कितना ही जटिल विवसाय हो विवस्था से ही सुचार रूप से चल सकता है कई अविवस्थित व्यक्ती यह सोचते हैं कि मुख लक्ष की और देखना ही आवस्षक है संबंधित बातों की विशेश विवस्था करने की आवस्षकता नहीं परंतु वास्तविक्ता यह है कि लक्ष से संबंधित छोटी छोटी बातों की विवस्था परमावश्चक है जो व्यक्ति छोटी छोटी बातों को ध्यान में नहीं रखता उससे यह आशा कैसे की जा सकती है कि वह बड़ी एवं जटिल बातों को संभाल लेगा यदि छोटी छोटी बातों की और ध्यान न दिया जाए तो सारा विवस्था ही चौपट हो जाए पैरा चेंज यदि विवस्था न की जाए तो व्यक्तियों का बहुत सा समय और धन नश्ट हो जाए उचित विवस्था करके ही शक्ती और समय की बचत की जा सकती है नियम पर चलते रहने से समय और शक्ती दोनों की बचत होती है नियमित व्यक्ती अपनी वस्तुओं को इधर उधर नहीं फेकते बलकि एक नियत स्थान पर रखते हैं जिससे उन्हें ढूंडने में समय या शक्ती नश्ट नहीं करने पड़ती इस प्रकार उनकी शक्ती और समय अन्य लाभप्रद कारियों में लगते हैं पैराचेंज नियम पालन करते अर्थार्थ व्यवस्ता में रहने से ऐसी बुद्धी इस्फुटित होती है जिसकी सहायता से बड़े से बड़े काम बहुत आसानी से हो सकते हैं व्यवस्था के कारण नियमित व्यक्ती थोड़े समय में इतना अधिक काम कर लेता है कि लोगों को आश्यर्य होने लगता है व्यवस्थित होने के कारण उसे सफलता ही सफलता मिलती जाती है जबकि अनियमित व्यक्ती असफल ही होता है अतह यह आवश्यक है कि नियमों का पालन दिड़ता पुरुवक किया जाए तब उद्देश पूर्ण हो सकता है अन्यता नहीं समाज की उन्नत भी नियम और अनुशासन पर ही आस्रित है यदि नियमों के करम को समाप्त कर दिया जाए तो उन्नती रुख जाएगी क्या साहित्य क्या समाज और क्या धर्म सभी की उन्नती नियमों की कडाई के साथ पालन करने के कारण ही हो सकती है जिस साहित्य समाज और जिस धर्म के नियमों का पालन दिर्टा से नहीं हो सका वह साहित्य समाज और धर्म नश्ट हो गया केवल दस अंकों की विवस्था के आधार पर ही गनित में आशातीत उन्नती प्राप्त की जा सकती है पैराचिंज वर्तमान समय की बड़ी से बड़ी मशीने विवस्था के कारण ही सफलता पुर्वक काम कर रही है उनकी विवस्था के कुछ आधार भूत नियम है उनहीं के अनुसार वे अपना कारे कर रही है यदि उनके नियमों अथवा विवस्था में थोड़ी सी भी कमी की जाए या धील दे दी जाए तो वे मशीने काम करना बंद कर दें और सब वेकार ही पड़ी रह जाएं पैराचेंज नियम द्वारा कठिन से कठिन एवं पेचिदा काम भी सरल हो जाता है आकास के तारे तथा अन्यगरह कितनी विवस्था से और नियम पुर्वक अपने अपने मार्ग पर चल रहे हैं इनमें तनिक्त सी भी गरबड़ी नहीं हो पाती यदि हो जाए तो सारे संसार में प्रलय हो जाए और संसार समाप्त हो जाए वैज्यानिक लोग संसार के असंख पदार्थों को दूरबीन की सहायता से देखते रहते हैं और आवश्चक्ता के समय वे उनके बारे में सब कुछ बता देते हैं ऐसा इसलिए संभव हो पाता है कि वैज्यानिक उन पदार्थों का अध्यन करते समय उनके नियमों का भी अध्यन करते हैं तब ही उनके बारे में कुछ बता देते हैं हम धर्म, राजनीत, व्यापार, सिक्षा, यात्रा और सरकार आद की बातें करते हैं पर क्या हम यह भी जानते हैं कि इन बातों के बारे में हमने ग्यान कैसे प्राप्त किया और उसे नियम बद्ध करके पुस्तकों में लिपिबद्ध किया इन सब के लिए नियमा अनुसार कारे करना अपेक्षित रहा है पराचेंज सफलता प्राप्त करने के लिए नियम पालन करने की अत्यंत आवश्यक्ता है नियमों ने ही समाज, देश, रास्ट एवं संसार के लोगों को एक सुत्र में बांध रखा है यद्यपी हमारे विचार स्वार्थ तथा उद्देश भिन भिन हैं इसमें कोई संदेह नहीं की संसार में ऐसे व्यक्ती भी हैं जो किसी नियम, विवस्था अथवा अनुशासन को नहीं मानते कुछ लोग नियमों के आधहार पर समाज को एकता के सुत्र में बांध देते हैं किसी काम को विवस्था के साथ किया जाए तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होती यदि हमारे कामों में विवस्था की थोड़ी सी भी तुटी हो जाए तो हमारे काम बिगड जाते हैं और हम उन्नती नहीं कर सकते हैं पराचिंज, सभी बड़ी बड़ी संस्थाएं नियमा नुसार ही चल रही हैं, बिना नियम और अनुशासन के न तो कोई विवसाय चल सकता है और न सामाजिक उन्नती ही की जा सकती है, क्या व्यापारी और क्या नेता सभी को नियम पुर्वक कारे करने से ही सफलता प्राप्त होती है, विवसाय में तो विशेश तोर पर नियम तथा विवस्था अत्यंत आवश्यक है, बिना किसी दक्ष प्रबंधक के और अनियमितता दूर किये बिना विवसाय में सफलता प्राप्त कर पाना संभव है, पैराचिंज, किसी भी बड़े कार खाने को देख लीजिए, नियम पुरवक काम कर पाने से ही वह उन्नत हो सका है, यदि नियम में थोड़ी सी भी गरवड़ी हो जाए तो सारा विवसाय ही चौपट हो जाए, यही नहीं कोई भी और कितना ही जटिल विवसाय हो, विवस्था से ही सुचार रूप से चल सकता है, कई और विवस्थित व्यक्ती यह सोचते हैं कि मुख्य लक्ष की और देखना ही आवश्चक है, संबंधित बातों की विशेश विवस्था करने की आवश्चता नहीं, परंत वास्तविक्ता यह है कि लक्ष से संबंधित छोटी छोटी बातों की विवस्था परमावश्च जो व्यक्ति छोटी छोटी बातों को ध्यान में नहीं रखता उससे यह आशा कैसे की जा सकती है कि वह बड़ी एवं जटिल बातों को संभाल लेगा यदि छोटी छोटी बातों की और ध्यान न दिया जाए तो सारा विवसाय ही चौपट हो जाए